आज हम बात करेंगे काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस पे। हम बेसिकली ये देखेंगे कि गैस में उसके प्रेशर, उसके वॉल्यूम और उसके टेम्परेचर, इनके बीच का रिलेशन क्या होता है। बेसिकली जैसे कि हमें पता है प्रेशर और वॉल्यूम एक दूसरे के साथ inversely proportional होता है, जबकि टेम्परेचर बढ़ाने से प्रेशर बढ़ता है, टेम्परेचर बढ़ाने से अगर हम प्रेशर को कांस्टेंट रखें तो वॉल्यूम बढ़ता है। और इस तरह से इससे आगे हम ये प्रूव कर सकते हैं कि pressure into volume is equal to N, जो कि है number of mole into a constant, जिसे कि gas constant कहा जाता है, इनटू टेम्परेचर। इसे हम ideal gas equation कहते हैं। तो हम इस वीडियो में इन सारे रिलेशंस को मैथमेटिकली प्रूव नहीं करेंगे, बल्कि हम इनके बारे में इंट्यूशन ग्रो करेंगे। हम देखेंगे फंडामेंटल लेवल पे ऐसा क्या होता है कि प्रेशर वॉल्यूम के साथ inversely proportional होता है, प्रेशर टेम्परेचर बढ़ाने से बढ़ता है और टेम्परेचर बढ़ाने से वॉल्यूम बढ़ता है अगर हम प्रेशर को कांस्टेंट रखें तो। तो ये सारे चीजें फंडामेंटल लेवल पे क्यों होता है, हमें उसके बारे में बात करना है। मैथमेटिकली हम इन्हें डिराइव करेंगे, लेकिन इस वीडियो में नहीं, आगे के वीडियोस में। तो सबसे पहले इंट्यूशन ग्रो कर लिया जाए। तो इसके लिए हम कंसीडर कर रहे हैं एक कंटेनर। इस कंटेनर के अंदर कुछ गैस है, कुछ अमाउंट ऑफ गैस है। तो ये हो गए गैसेस मॉलिक्यूल्स, उस गैस के मॉलिक्यूल्स, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स। ये सारे मॉलिक्यूल्स जैसे कि हमें पता है ये एक जगह पे स्थिर नहीं होते हैं, रुका हुआ नहीं होता है, बल्कि ये मूव करते हैं, ये रैंडम डायरेक्शन में मूव करते हैं। तो कोई मॉलिक्यूल इधर तो कोई उधर, किसी का स्पीड ज्यादा तो किसी का स्पीड कम, ये रैंडम डायरेक्शन में रैंडम स्पीड से मूव करते हैं। तो ये कुछ इस तरह से मूव कर रहे हैं। अब अगर मैं इस फेस को बिल्कुल सामने से देखूं तो यही फेस कुछ ऐसा दिखेगा। तो चीजें आसान दिखे, हमें ड्रॉ कम करना पड़े और बेहतर समझ में आए, इसीलिए ये किया गया है। सो ये सारे मॉलिक्यूल्स हैं, वही मॉलिक्यूल्स जो हमें दिख रहे थे पहले फिगर में, और इनके पास है रैंडम डायरेक्शन में रैंडम स्पीड। सो ये कुछ ऐसे मूव कर रहे हैं रैंडम डायरेक्शन में, और इसका कुछ भी स्पीड हो सकता है, किसी का स्पीड बहुत ज्यादा तो किसी का स्पीड बहुत कम है। सो इस तरह से सारे मॉलिक्यूल्स मूव कर रहे हैं। यहां पर देखिए, अगर मैं इस फेस की बात करूं तो वही वाला फेस हमें इस फिगर में यहां पर दिखेगा। ये है वो फेस। इस फेस में ये जो मॉलिक्यूल्स है ये आगे बढ़ते हुए टकरा के वापस आ रहे हैं, रिबाउंड हो रहे हैं। उसी तरह से ये जो मॉलिक्यूल है ये यहां पर टकरा के ये वापस आया। उसी तरह से और भी बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होंगे। लेट्स से ये मॉलिक्यूल जो कि इस डायरेक्शन में मूव कर रहा था, ये जाके इस वॉल से यहां पर टकराया और यहां रिबाउंड हो गया। तो ये सारे मॉलिक्यूल्स जो हैं जो इस वॉल से टकरा रहे हैं, इस फेस से टकरा रहे हैं, वो टकरा के जो रिबाउंड हो रहा है, इसका मतलब वो इस डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई कर रहा, ये वॉल पे फोर्स अप्लाई कर रहा कुछ ऐसे। अगर आप एक, अ, रफ एग्जांपल कंसीडर करें, मान लें कि एक दीवार है नॉट सो रिजिड, और अगर आप कुछ बॉल्स थ्रो करते हैं इस वॉल पे रैंडम डायरेक्शन से, सो ये जब बॉल्स यहाँ वॉल पे आके टकराएँगे, टकरा के रिफ्लेक्ट करेंगे, तो रिफ्लेक्ट तो करेंगे लेकिन साथ ही साथ ये इस वॉल पे इस डायरेक्शन में एक फोर्स अप्लाई करेंगे ये सारे बॉल। इससे होगा क्या, अगर ये वॉल बहुत ज्यादा रिजिड ना हुआ तो ये गिर जाएगा। दैट मीन ये बॉल्स जो है रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, साथ ही साथ ड्यूरिंग दैट प्रोसेस, रिफ्लेक्शन के प्रोसेस में ये इस वॉल पे एक फोर्स अप्लाई कर रहा है। देखिए, अगर ये बॉल, कोई एक बॉल, ये वॉल है मान ले, और कोई एक बॉल यहां से आके वॉल से टकराता है और वापस आ जाता है, इससे इसका मोमेंटम में चेंज हुआ कुछ? बिल्कुल हुआ। अगर ये कुछ ही समय के लिए, एक स्मॉल पीरियड ऑफ टाइम के लिए यहां से ये वॉल पे थोड़ा सा आगे बढ़ के रिबाउंड करता है, तो उस छोटे से टाइम पीरियड के लिए इसका जो चेंज ऑफ मोमेंटम होगा वही तो होगा फोर्स। हमें पता है change in momentum divided by time, जितने समय में वो चेंज इन मोमेंटम अकर किया उसे हम फोर्स कहते हैं। तो जब इन मॉलिक्यूल्स का चेंज इन मोमेंटम हो रहा तो ये फोर्स भी अप्लाई कर रहा है। ये हम ऐसे भी, अ, इंट्यूटिवली भी समझ सकते हैं, ये प्रैक्टिकल लाइफ में हम ये देखते हैं कि अगर एक बॉल ही हो या कोई पार्टिकल हो किसी वॉल से टकराता है, रिबाउंड करता है, तो वो उस वॉल पे फोर्स अप्लाई करता है। तो ये सारे मॉलिक्यूल्स इस वॉल पे, ये जो वॉल है इस वॉल पे फोर्स अप्लाई कर रहे हैं। तो नेट फोर्स देखें तो इस वॉल पे एक नेट फोर्स होगा और हमने माना वो फोर्स है एफ। तो इस वॉल पे एक नेट फोर्स बाहर की तरफ होगा और वो नेट फोर्स है एफ। अगर इस फेस का एरिया जो है, इसका एरिया, ये एरिया अगर ए हुआ तो हम कह सकते हैं कि इस वॉल में जो प्रेशर अप्लाई हो रहा है, हमें पता है pressure is equal to force divided by area. A area पे अगर एफ फोर्स अप्लाई हो तो हम कहते हैं कि उस सरफेस में या उस रीजन में जो प्रेशर है वो प्रेशर है फोर्स डिवाइडेड बाय एरिया। इसका मतलब सारे मॉलिक्यूल्स इस वॉल पे जो फोर्स अप्लाई कर रहे हैं उसके कारण एक प्रेशर क्रिएट हो रहा है।
सो, यहां पर हम कहेंगे pressure is equal to force divided by area. So ये जो प्रेशर है इसी को हम कहते हैं pressure due to the presence of gas. हम जो गैस के प्रेशर की बात करते हैं ना कि एक गैस में प्रेशर अगर बढ़ जाए तो वॉल्यूम घट जाता है, या वॉल्यूम को अगर हम बढ़ा देते हैं तो प्रेशर घट जाता है। और वैसे और भी कुछ स्टेटमेंट्स है, जैसे कि अगर वॉल्यूम को आप कांस्टेंट रखें, टेम्परेचर को बढ़ा दे गैस का, तो प्रेशर उसका बढ़ जाता है। सो इन सारे स्टेटमेंट्स में जो प्रेशर ये टर्म अपीयर कर रहा है वो यही प्रेशर है। सो इस तरह से गैस एक कंटेनर में, क्लोज्ड कंटेनर के वॉल में, मैं क्लोज्ड कंटेनर क्यों कह रहा हूं, ये ओपन कंटेनर में भी ये इस तरह से प्रेशर अप्लाई करता है। यहां पर एक सवाल, एक नेचुरल सवाल ये सामने आता है लोगों के मन में कि ऐसा भी तो हो सकता है कि ये जो वॉल है, मान ले इस वॉल की बात कर रहे हैं, ये जो वॉल है अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम में कोई मॉलिक्यूल इससे नहीं टकरा रहा, हो ही सकता है ऐसा। आप देखिए ये सारे मॉलिक्यूल्स हैं, किसी एक सर्टेन पॉइंट ऑफ टाइम में हो सकता है ये इस वॉल से ना टकराए, तो क्या इसमें प्रेशर एग्जिस्ट करेगा? अगर नहीं टकराता है तो फोर्स अप्लाई नहीं करेगा, फोर्स नहीं रहेगा तो प्रेशर भी नहीं रहेगा। लेकिन उससे पहले आप ये सोचें कि क्या वो सिचुएशन कभी आ सकता है कि ये जो मॉलिक्यूल्स हैं, जो भी मॉलिक्यूल्स हैं इस कंटेनर के अंदर, उन मॉलिक्यूल्स में से कोई भी मॉलिक्यूल इस कंटेनर के वॉल से, किसी एक वॉल से ना टकराए, ऐसा हो सकता है क्या? इस चीज को समझने के लिए आपको मैं एक डेटा दे रहा हूं, वो ये है कि अगर मान ले ये एक लीटर इसका वॉल्यूम है, इसका वॉल्यूम अगर एक लीटर है तो इसमें जो मॉलिक्यूल्स होंगे, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स या नंबर ऑफ एटम्स, अगर ये मॉलिक्यूल है गैस का तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, अगर वो नोबल गैस है जो कि मॉलिक्यूल नहीं बनाता है तो नंबर ऑफ एटम्स, वो नंबर ये 10 के ट्वेंटी सेकेंड ऑर्डर में होता है। मैं अगर रफली कहूं तो ये लगभग बराबर होगा, लगभग ये बराबर होगा three into ten to the power twenty two. इतने मॉलिक्यूल्स रहते हैं एक लीटर के कंटेनर में। मैं एनटीपी की बात कर रहा हूं। जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे एक लीटर के कंटेनर में वो इतना होगा, three into ten to the power twenty two. आप इस नंबर को इमेजिन करने का कोशिश कीजिए, कुछ देर तो इस नंबर को समझने का कोशिश कीजिए, ten to the power twenty two मतलब कि आपको तीन के बाद ट्वेंटी टू जीरोज लिखना है। ये कितना करोड़ बिलियन मिलियन हो सकता है, आप खुद हिसाब लगाइए।
अब इतने सारे मॉलिक्यूल्स अगर एक लीटर के छोटे से वॉल्यूम में एग्जिस्ट करता हो तो आप खुद ही सोचिए ऐसा समय कभी आ सकता है क्या? अगर हम बहुत छोटे से इस समय की ही बात करें तो एक वैसा समय आ सकता है क्या, टाइम पीरियड, जहां पर कोई मॉलिक्यूल वॉल से, किसी एक वॉल से न टकराए। आप जिस समय यह समझ जाएंगे कि यह नंबर कितना बड़ा है, उसी समय आप ये समझ जाएंगे कि ऐसा छोटा से छोटा टाइम पीरियड भी पॉसिबल नहीं है जिसमें कि कोई भी मॉलिक्यूल किसी भी वॉल से न टकराए। तो प्रेशर जीरो होने का सवाल ही नहीं पैदा होता है। अगर मॉलिक्यूल्स हैं, गैसेस मॉलिक्यूल्स हैं, तो वो वॉल से टकराएंगे, वो वॉल से टकराएंगे तो वो फोर्स अप्लाई करेंगे वॉल्स पे, वो फोर्स अप्लाई करेंगे और वॉल का अपना एरिया होगा, फेस का अपना एरिया होगा। So force divided by area, तो प्रेशर भी एग्जिस्ट करेगा। हमने तो ये देख लिया कि प्रेशर क्यों एग्जिस्ट करता है एक कंटेनर में, अगर उस कंटेनर में गैस हो तो। अब हमें यह देखना है कि प्रेशर और वॉल्यूम inversely proportional क्यों होते हैं एक दूसरे के साथ। तो इसके लिए मान ले कि ये एक कंटेनर है कुछ ऐसा, और यहां पर एक पिस्टन लगा हुआ है, एक पिस्टन है ये, और यहां अंदर कुछ मॉलिक्यूल्स हैं, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं जो कि मूव कर रहे हैं रैंडम डायरेक्शन में और रैंडम स्पीड से, और ये वॉल से टकरा रहे हैं और वॉल पे प्रेशर अप्लाई कर रहे हैं। हमने क्या किया, हमने इस पिस्टन को खींच लिया। पिस्टन को खींच लिया तो हुआ ये कि जो वॉल्यूम है वो वॉल्यूम बढ़ गया। इस पिस्टन को हमने खींच के यहां तक लाया। तो अब देखिए अंदर जितने मॉलिक्यूल्स थे अब भी उतने ही मॉलिक्यूल्स हैं, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स में कोई चेंज नहीं है। और हमने पिस्टन को धीरे धीरे खींचा तो इससे क्या हुआ कि टेम्परेचर भी चेंज नहीं हुआ, टेम्परेचर भी जितना था उतना ही रह गया। तो इससे हुआ ये कि जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स थे इस रीजन में, वो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स उतना ही है इस रीजन में। सो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ये रह गया कांस्टेंट, चेंज नहीं हुआ, और साथ ही साथ टेम्परेचर जो है ये भी है कांस्टेंट, ये भी चेंज नहीं किया। अब आप खुद सोचें, पहले केस में जबकि वॉल्यूम कम था और दूसरे केस में जो वॉल्यूम अधिक है, ज्यादा है, तो इस केस में ये सारे मॉलिक्यूल्स रैंडम डायरेक्शन में ये मूव कर रहे हैं कुछ ऐसे, और यहां भी वही मॉलिक्यूल्स रैंडम डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं कुछ ऐसे।
अगर आप दोनों सिचुएशन को कंसीडर करें तो आप खुद बताएं कि किस में नंबर ऑफ कलिजन्स ज्यादा होगा। ये देखें, यहां रीजन बहुत कम है और यहां रीजन बहुत ज्यादा है, तो एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम में जो नंबर ऑफ कलिजन होगा, ये जो मॉलिक्यूल्स जाके वॉल्स में टकराएंगे वो नंबर ऑफ कलिजन, यहां पर नंबर ऑफ कलिजन ज्यादा होगा और इस केस में नंबर ऑफ कलिजन कम होगा। तो जब नंबर ऑफ कलिजन कम होगा एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम में, मान ले एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम में यहां पर कोई एक मॉलिक्यूल वॉल से 10 बार टकराता है, फॉर एग्जांपल 10 बार टकराता है, तो इस केस में वही मॉलिक्यूल वॉल से, यहां जो भी वॉल्स है उन वॉल से मान ले कि 4 बार टकरा रहे हो। तो सारे मॉलिक्यूल्स को जब हम कंसीडर करेंगे, चूंकि ये ज्यादा बार टकरा रहा है एक छोटे से पीरियड ऑफ टाइम में, ये कम बार टकरा रहा है एक छोटे से पीरियड ऑफ टाइम में, तो ये जो है इस केस में मॉलिक्यूल्स कम फोर्स अप्लाई करेंगे। सो जो फोर्स अप्लाई होगा वॉल्स पे, वो फोर्स इस केस में कम होगा एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम में, और इस केस में ये फोर्स ज्यादा होगा। साथ ही साथ ये देखें कि यहां पर ये जो वॉल था, यहां ये जो वॉल था, इस वॉल का सरफेस एरिया को हमने बढ़ा दिया, वॉल का एरिया बढ़ गया। तो अब अगर आप एरिया को कंपेयर करें तो एरिया यहां पर कम है और इस केस में एरिया बढ़ गया। तो दो फैक्टर काम कर रहा है जो कि प्रेशर को घटा रहा है सेकंड केस में। पहले केस में अगर फोर्स को हम F1 कहें, दूसरे केस में फोर्स को F2 और पहले केस में एरिया को A1 और यहां पर एरिया को A2, तो हम यहां से यह समझ पाएंगे कि चूंकि pressure is equal to force divided by area, तो हम कह सकते हैं प्रेशर 1 इस केस में, पहले वाले केस में, इस केस में जो प्रेशर है वो है F1 divided by A1 और दूसरे केस में जो प्रेशर है ये है F2 divided by A2। तो यहां अगर आप कंपेयर करें F1 और F2 को, जैसा कि हमने देखा F1 ज्यादा है और F2 कम है, तो यहीं से अगर मान ले ये A सरफेस एरिया दोनों ही केस में बराबर अगर रहता भी तो भी इस केस में जो प्रेशर होता ये ज्यादा होता। अब अगर आप एरिया को इंक्लूड करें सरफेस एरिया को, तो आप ये पाएंगे कि फर्स्ट केस में सरफेस एरिया कम है, सेकंड केस में सरफेस एरिया ज्यादा है। तो डिनोमिनेटर, जैसा कि हमें पता है, बढ़ने से, यहां पर डिनोमिनेटर ज्यादा है, डिनोमिनेटर बढ़ने से जो होल फ्रैक्शन है ये घट जाता है। तो इस फैक्टर के कारण भी प्रेशर जो है ये घट रहा है। तो दो फैक्टर्स काम कर रहे हैं प्रेशर को घटाने में, एक तो फोर्स जो है वो घट रहा है दूसरा, जो एरिया है वो बढ़ रहा है, तो इस सेकेंड केस में जो प्रेशर है वो घट रहा है। तो वॉल्यूम जो बढ़ रहा है इसके कारण प्रेशर जो है ये घट रहा है, और उसी तरह से वॉल्यूम अगर घट रहा है तो प्रेशर बढ़ रहा है। तो बहुत सारे कंडीशन में ये ऐसा सिचुएशन हो सकता है, जैसे कि मान ले अगर pressure is inversely proportional to volume squared या फिर pressure squared is proportional to inversely proportional to volume. So इस तरह के बहुत सारे केसेस में ये पॉसिबल है। हम ये भी कह सकते हैं pressure is proportional to one by volume cubed, ऐसा भी होता तो भी वॉल्यूम बढ़ने से प्रेशर घटता और वॉल्यूम घटने से प्रेशर बढ़ता। एक, एक रिलेशन ये भी पॉसिबल है कि pressure is inversely proportional to volume. मैं इसे इंट्यूटिवली तो नहीं बता सकता हूं कि ये जो फॉर्म है ये सही है और ये सारे फॉर्म्स जो हैं ये गलत है, ये हम मैथमेटिकली प्रूव कर सकते हैं। इस वीडियो में तो हम इसे मैथमेटिकली प्रूव नहीं करेंगे, फिलहाल हम इसके इंट्यूशन ग्रो कर रहे हैं, हम सिर्फ इसके पीछे का मतलब समझ रहे हैं कि भाई प्रेशर बढ़ने से वॉल्यूम क्यों घटता है या फिर वॉल्यूम बढ़ने से प्रेशर क्यों घटता है, इस तरह का जो स्टेटमेंट है वो सही क्यों है। तो इसी को कुछ हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि pressure is equal to some constant, हमें नहीं पता है ये कांस्टेंट कैसा कांस्टेंट होगा, कितना होगा इसका value, some constant divided by volume. So इससे आगे हम कह सकते हैं कि pressure into volume is a constant. ऐसा कब होगा? जब हम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स को कांस्टेंट रखें और टेम्परेचर को भी कांस्टेंट रखें। अगर इनमें से कोई वैरी कर जाए, इनमें से नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स या टेम्परेचर अगर वैरी कर जाए तो फिर ये रिलेशन स्टैंड नहीं करेगा। आपको मैं सिंपल एग्जांपल दे रहा हूं। हमने कहा pressure is inversely proportional to volume, इसका मतलब प्रेशर बढ़ेगा तो वॉल्यूम घटेगा। दूसरे शब्दों में आप ये भी कह सकते हैं कि वॉल्यूम बढ़ेगा तभी प्रेशर घटेगा या वॉल्यूम घटेगा तभी प्रेशर बढ़ेगा। हम वॉल्यूम को बिना घटाए भी प्रेशर को बढ़ा सकते हैं। एक सर्टेन रीजन, मान ले एक लीटर का एक कंटेनर है, उसमें कुछ अमाउंट ऑफ गैस है, आप और उतना ही अमाउंट ऑफ गैस डाल दीजिए तो प्रेशर बढ़ जाएगा, उसमें नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बढ़ जाएंगे। हमने तो वॉल्यूम को चेंज नहीं किया, वॉल्यूम को हमने उतना ही रहने दिया, लेकिन प्रेशर चेंज हो गया। क्यों? क्योंकि हमने यहां पर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स को कांस्टेंट नहीं रखा था, तो इसीलिए ये स्टैंड नहीं कर रहा था। इसे अगर स्टैंड करवाना है तो हमें यह मानना होगा कि नंबर ऑफ मॉलिक्यूल कांस्टेंट है और टेम्परेचर भी फिक्स्ड है।
अब हमें यह देखना है कि अगर हम वॉल्यूम को कांस्टेंट रखते हैं, वॉल्यूम को चेंज नहीं करते हैं और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स को भी चेंज नहीं करते हैं, तो प्रेशर और temperature के बीच कैसा रिलेशन होता है। तो उसके लिए मान ले कि एक कंटेनर, इसमें एक सर्टेन temperature में कुछ मॉलिक्यूल्स हैं और बिल्कुल वैसा ही कंटेनर, बिल्कुल वैसा ही मॉलिक्यूल्स और वॉल्यूम भी उतना ही, ऑब्वियसली कंटेनर भी वही तो वॉल्यूम भी उतना ही होगा। और यहां पर कुछ मॉलिक्यूल्स हैं, यहां भी कुछ मॉलिक्यूल्स हैं और ये जो temperature में है वो temperature है, मान ले कि यहां पर T1 temperature है, इट इज, uh, 27 डिग्री सेल्सियस और इस सेकंड केस में जो temperature है T2 ये है मान ले 50 डिग्री सेल्सियस। वैसे मैं आपको यहीं पर बता दूं कि जब भी हम कैलकुलेशन करते हैं काइनेटिक थ्योरी में, आ, गैस के प्रेशर, वॉल्यूम, इन सब के साथ जो इंटर रिलेशन है, जिस, जिस भी तरह का कैलकुलेशन हम करते हैं उसमें जो temperature हम कंसीडर करते हैं वो डिग्री सेल्सियस स्केल में नहीं, सेल्सियस स्केल में हम इसे मेजर नहीं करते हैं, हम केल्विन स्केल में इसे मेजर करते हैं। तो आपको पता ही होगा 0 डिग्री सेल्सियस जो है ये, अ, लगभग 273.15 केल्विन है। सो हम इसे रफली 273 मानते हुए चलेंगे, तो हम ये मानेंगे 0 डिग्री सेल्सियस इज 273 केल्विन। तो उस हिसाब से हम कह सकते हैं ये T1 temperature जो है ये है 300 केल्विन। 0 डिग्री सेल्सियस अगर 273 हो तो 27 डिग्री सेल्सियस 273 प्लस 27 केल्विन होगा, ये होगा 300 केल्विन। और केल्विन में हम यहां पर डिग्री नहीं लगाते हैं। और T2 को अगर आप देखें तो T2 होगा 323 केल्विन। सो temperature में चेंज है, दोनों ही केस में वॉल्यूम तो उतना ही है और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी उतना ही है। सो मैं यहां लिख दूं नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स जो है ये है कांस्टेंट और यहां पर वॉल्यूम जो है ये भी कांस्टेंट है। पिछले केस में हमने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स और temperature को कांस्टेंट रखा था और वॉल्यूम को हमने वैरी किया था। इस बार हम वॉल्यूम को कांस्टेंट रख रहे हैं और temperature को वैरी कर रहे हैं। देखेंगे प्रेशर के साथ temperature का कैसा रिलेशन है। तो यहां पर जो कम temperature वाला सिचुएशन है वहां पर मॉलिक्यूल्स मूव कर रहे हैं और वॉल से टकरा के प्रेशर क्रिएट कर रहे हैं। अब जब temperature बढ़ता है इसका मतलब क्या है? Temperature का बढ़ना, इसके पीछे का रीजन क्या है? जब हम किसी ऑब्जेक्ट में हीट एनर्जी देते हैं, जब हीट देते हैं तभी उसका temperature बढ़ता है। किसी गैस को हीट देंगे तभी उसका temperature बढ़ेगा। तो हम जब हीट प्रोवाइड कर रहे हैं दैट मीन हम एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं।
सो, जब हम उन मॉलिक्यूल्स को एनर्जी देते हैं, वही एनर्जी मॉलिक्यूल अब्जॉर्ब करके अपना काइनेटिक एनर्जी बढ़ा लेगा, क्योंकि यहाँ सारे मॉलिक्यूल्स फ्री है तो पोटेंशियल एनर्जी की बात नहीं आ रही है, यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी बढ़ा लेता है मॉलिक्यूल्स। काइनेटिक एनर्जी के बढ़ने का मतलब क्या है, इसका जो स्पीड है ये बढ़ गया। सो इन सारे मॉलिक्यूल्स के जो स्पीड है ये स्पीड सारे बढ़ गए। ये धीरे धीरे मॉलिक्यूल्स मूव कर रहे थे यहाँ पर इस केस में, और इस केस में मॉलिक्यूल बड़े तेजी से मूव कर रहे हैं क्योंकि इसका टेम्परेचर बढ़ गया। अब देखिए दो फैक्टर से इसका प्रेशर बढ़ेगा। एक तो अगर मान ले इस मॉलिक्यूल को आप कंसीडर करते हैं, इस केस में ये मॉलिक्यूल एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम में जाके जिस तेजी से टकराएगा और रिबाउंड होगा, यहाँ पर ये मॉलिक्यूल, अगर मैं इस मॉलिक्यूल को कुछ इसी डायरेक्शन में कंसीडर करूँ इसके मूवमेंट को, तो वही मॉलिक्यूल मान ले जब ये रिबाउंड होगा ज्यादा स्पीड से तो ये ज्यादा फोर्स अप्लाई करेगा। सो ये फोर्स जो अप्लाई कर रहा है फर्स्ट केस में और ये सेकंड केस में, ये फोर्स कम होगा फर्स्ट केस में, सेकंड केस में ज्यादा होगा क्योंकि मॉलिक्यूल्स का स्पीड जो है ये ज्यादा है। दूसरा फैक्टर ये है कि एक मॉलिक्यूल फर्स्ट केस में अगर मान ले ये एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम में दो बार टकराता है, तो इस केस में चूँकि इसका स्पीड ज्यादा है तो ये ज्यादा बार टकराएगा ना वॉल से। सो ये मान लेते हैं पाँच बार टकराता है वॉल से, तो ये एक दूसरा फैक्टर हो गया कि एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम में यहाँ पर दो बार टकरा रहे हैं, यहाँ पर पाँच बार टकरा रहे हैं मॉलिक्यूल्स। सो जो नंबर ऑफ कलिजन है इस केस में ज्यादा है, तो नंबर ऑफ कलिजन ज्यादा होने के कारण फोर्स भी ये ज्यादा अप्लाई करेगा। तो फोर्स का मैग्नीट्यूड जब बढ़ेगा तो ये सारे सेम कंटेनर होने के कारण जो वॉल्स का सरफेस एरिया है वो सेम है, तो हम कह सकते हैं कि प्रेशर बढ़ गया। तो इस केस में प्रेशर बढ़ जाएगा। टेम्परेचर बढ़ाने से प्रेशर बढ़ रहा है, तो इसी को हम ऐसे भी कह सकते हैं कि pressure is proportional to temperature. देखिए हमें यह नहीं पता कि pressure is proportional to the square of temperature या pressure is proportional to the cube of temperature, absolute temperature, हमें यह नहीं पता, लेकिन मैथमेटिकली हम ये प्रूव कर सकते हैं कि ये सही है। तो ऑब्वियसली ये गलत है। सो हम ये फिलहाल इंट्यूटिवली तो मैं आपको नहीं बता सकता हूँ कि प्रेशर एग्जैक्टली टेम्परेचर के साथ प्रोपोर्शनल क्यों होता है, टेम्परेचर के स्क्वायर के साथ क्यों नहीं होता प्रोपोर्शनल, उसके क्यूब के साथ क्यों नहीं होता। फिर भी ये हम आगे के वीडियोस में मैथमेटिकली प्रूव करेंगे। फिलहाल मुझे ये बताना था कि टेम्परेचर बढ़ने से प्रेशर बढ़ता है और टेम्परेचर घटने से प्रेशर घटता है।
तो इससे आगे हम इसी को कुछ ऐसे भी कह सकते हैं कि pressure is equal to, अगर हम इस प्रोपोर्शनलिटी साइन को इक्वालिटी साइन से सब्सटीट्यूट करते हैं तो हमें constant ऑफ प्रोपोर्शनलिटी इंट्रोड्यूस करना होगा। सो सम कांस्टेंट, हमें नहीं पता ये कैसा कांस्टेंट है, सम कांस्टेंट इनटू टेम्परेचर। तो इससे आगे हम कह सकते हैं कि pressure divided by temperature is a constant. इसका वैल्यू हमें नहीं पता, इस कांस्टेंट का वैल्यू फिलहाल। ये कब होगा? जब हम नंबर ऑफ molecules को सेम रखेंगे और वॉल्यूम को भी कांस्टेंट रखेंगे, तब जाके pressure is proportional to temperature होगा। अगर मान ले हमने टेम्परेचर को बढ़ा दिया थोड़ा सा, जिसके कारण नंबर ऑफ, अ, जो कलीजन है वो बढ़ रहा है और, अ, molecules का स्पीड बढ़ रहा है, लेकिन हमने क्या किया, इसका वॉल्यूम को बहुत बहुत ज्यादा बढ़ा दिया, तो क्या ये रिलेशन स्टैंड करेगा? आप खुद सोचिए, हमने टेम्परेचर को थोड़ा सा बढ़ाया, थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा, और वॉल्यूम को 10-20 गुना बढ़ा दिया, तो जितना उसका स्पीड बढ़ा नहीं होगा उससे ज्यादा तो आपने स्पेस बढ़ा दिया, तो नंबर ऑफ कलीजन्स बढ़ने के जगह घट जाएगा फिर। तो ये तभी स्टैंड कर सकता है जब हम इन दो चीजों को माने। अब चलिए देखते हैं कि वॉल्यूम के साथ टेम्परेचर का कैसा रिलेशन है, कि अगर टेम्परेचर हम बढ़ा देते हैं, प्रेशर को हम सेम रखते हैं, तो वॉल्यूम के साथ उसका रिलेशन क्या होगा। तो देखिए यहां पर अगर इसी कंटेनर को मैं यहां ड्रॉ करता हूं, दूसरे केस को देखें, पहले केस में यहां कम स्पीड था तो दूसरे केस में स्पीड बढ़ गया टेम्परेचर बढ़ने के कारण, तो प्रेशर भी बढ़ गया। हमें प्रेशर को सेम रखना है तो हम क्या कर सकते हैं, हम अगर प्रेशर को सेम रखना चाहें, प्रेशर को चेंज ना होने दे, इस केस में जितना प्रेशर था, मान ले इस केस में P1 pressure था और इस केस में प्रेशर बढ़ के P2 हो गया टेम्परेचर बढ़ने के कारण, तो प्रेशर को अगर हम सेम रखना चाहें, P1 से P2 हो गया, इसे वापस P1 करना चाहें, तो हम क्या करेंगे, अगर ये पिस्टन होता यहां पर तो उस पिस्टन को हम ऊपर उठा देते, तो इससे क्या होता, रीजन थोड़ा बढ़ जाता और रीजन बढ़ने से प्रेशर जो है वो घट जाता। हमें पता है कि वॉल्यूम अगर बढ़ेगा तो फिर प्रेशर घट जाएगा। तो हम थोड़ा सा वॉल्यूम को बढ़ा देते हैं, इतना सा वॉल्यूम को बढ़ा देते हैं, इससे होता क्या कि प्रेशर P2 से वापस P1 में आ जाता। इसका मतलब प्रेशर कांस्टेंट अगर हो, इसे अगर हमें कांस्टेंट रखना है, साथ ही साथ हम नंबर ऑफ molecules को भी कांस्टेंट रखेंगे, ऐसे सिचुएशन में टेम्परेचर अगर बढ़ाते हैं, हमें अगर प्रेशर को कांस्टेंट रखना है तो वॉल्यूम को भी बढ़ा देना होगा।
तो हम कह सकते हैं volume is proportional to temperature. अब ये directly proportional क्यों है, इसका मैं आपको इंट्यूशन नहीं दे सकता हूं, पर मैथमेटिकली हम इसे प्रूव कर सकते हैं कि volume is directly proportional to temperature, absolute temperature. अब एक तीसरा फॉर्म कंसीडर किया जाए, वो ये कि मान ले दो कंटेनर है, दोनों कंटेनर का volume बिल्कुल सेम है, temperature भी बिल्कुल सेम है, volume और temperature दोनों सेम है। So volume constant, temperature constant. हमने क्या किया, नंबर ऑफ molecules को बढ़ा दिया। यहां पर मैं एक नया टर्म इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, नंबर ऑफ mol. आपको पता होगा कि एक mol किसी भी एलिमेंट का ये बराबर होता है 6.02 into ten to the power 23 इतने molecules के, या फिर आप कह सकते हैं एटम्स के। अगर वो gas मॉलिक्यूल से बना हुआ है तो एक mol के gas में, gas के sample में 6.02 into ten to the power 23 molecules रहेंगे। और अगर मान ले कि एग्जाम्पल के तौर पे वो नोबल गैस है जिसका कि मॉलिक्यूल नहीं होता है, वो एटम से बना हुआ है, तो इतने अर्थात 6.02 into ten to the power 23 इतने एटम्स होंगे एक mol gas के sample में। तो हमने क्या किया कि इस केस में एक mol का gas रखा, तो चलिए मान ले कि कुछ इतने gas molecules हैं, उतने ही volume में हमने क्या किया कि इस केस में या इस कंटेनर में जो नंबर ऑफ molecules है उसको बढ़ा दिया, दुगना कर दिया। अब चूंकि दोनों का temperature सेम है, इसका मतलब दोनों के पास जो स्पीड होगा वो molecules का सेम होगा। सो स्पीड से हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, स्पीड दोनों ही केस में लगभग बराबर होगा। फर्क यह पड़ेगा कि चूंकि इस केस में, सेकंड केस में नंबर ऑफ molecules ज्यादा है तो नंबर ऑफ कलिजन्स बढ़ जाएंगे। अब नंबर ऑफ कलिजन्स बढ़ेगा तो pressure बढ़ेगा। सो हम कह सकते हैं कि pressure, pressure is proportional to, directly proportional to number of mole. जिस sample में हमने gas रखा है उस sample में उस gas का कितना mol है या कितना नंबर है molecules का, इस पर यह directly proportional होगा।
तो हमारे पास देखें बहुत सारे रिलेशंस हो गए हैं। अब उन सारे रिलेशंस को अगर हम सम अप करते हैं, समराइज करते हैं, तो देखें हमें क्या मिलता है। हमने सबसे पहले ये देखा था कि pressure is inversely proportional to volume. हमने आगे ये देखा था कि pressure is directly proportional to temperature, और अब हमने ये देखा pressure is proportional to number of moles. तो इन सभी को अगर हम एक साथ रखें तो हम कह सकते हैं इन तीनों स्टेटमेंट से कि pressure is proportional to number of mole into temperature divided by volume. तो इससे आगे अब हम कह सकते हैं कि pressure into volume is proportional to N into T. ये एन क्या है? ये है number of moles of the gas, और ये टी है उसका absolute temperature. Temperature kelvin scale में हमेशा ध्यान रखें, टेम्परेचर केल्विन स्केल में, सेल्सियस या फ़ारेनहाइट स्केल में नहीं, केल्विन स्केल में। ये P है प्रेशर उस गैस का जो वो अप्लाई कर रहा है, और ये V है वॉल्यूम, जिस वॉल्यूम में हमने उस गैस को कंटेन कर रखा है। तो यहां पर अगर हम इस प्रोपोर्शनलिटी साइन को हटा के इक्वालिटी साइन लाते हैं तो हमें एक कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी इंट्रोड्यूस करना होगा। उस कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी को हम नॉर्मली पहले नहीं लिखते हैं, इस केस में हम यहां पर लिखते हैं। यह लिखने का तरीका है, वैसे आप पहले भी लिख सकते हैं, ऐसा कोई कसम नहीं खाया हुआ कि इसे यहीं पर लिखना है। सो, ये है कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी इस केस का। सो, ये हो गया N into constant of proportionality R into T। यहां पर ये जो R है इसे हम कहते हैं gas constant. सो ये हो गया gas constant, और इसका जो वैल्यू है, इसका वैल्यू होता है 8.31 जूल पर mol पर केल्विन। और इस पूरे इक्वेशन को हम कहते हैं ideal gas equation. So this is ideal gas equation. अब कुछ देर हम क्या करते हैं ना, इनके जो यूनिट्स हैं उन यूनिट्स पे थोड़ा बात कर लेते हैं, क्योंकि आगे चल के बहुत सारे चीजें क्लियर होंगे अगर हमें इनका यूनिट्स पता हो तो। सबसे पहले ये P इंटू वी जो है, इसके लिए इसका जो यूनिट होगा, एसआई यूनिट होगा, वो क्या होगा देख लेते हैं। So P into V, pressure into volume. तो प्रेशर को हम कुछ ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, हम एसआई यूनिट की बात कर रहे हैं। सो प्रेशर को हम ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, यह न्यूटन पर मीटर स्क्वायर्ड।
और ये जो volume है इसे हम कहेंगे ये है मीटर क्यूब्ड, क्यूबिक मीटर। सो ये क्या बन गया? ये बन गया न्यूटन इंटू मीटर, जिसे कि हम कहते हैं joule. So pressure into volume का यूनिट, एसआई यूनिट बनता है जूल। इसका मतलब ये जो फिजिकल क्वांटिटी है, ये जो दो फिजिकल क्वांटिटीज का प्रोडक्ट है, ये एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा है। इसका मतलब किसी सिस्टम में जितना ज्यादा एनर्जी होगा उसका P इंटू वी उतना ज्यादा होगा। P और V का प्रेशर और volume का जो प्रोडक्ट है वो उतना ज्यादा होगा। अब अगर इस टर्म का राइट हैंड साइड का आप यूनिट को देखते हैं तो क्या मिलता है, चलिए देखते हैं। N into R into T, N into R into T। तो चूंकि ये दोनों बिल्कुल बराबर है तो दोनों का यूनिट भी सेम होना चाहिए। तो यहां पर इसका यूनिट देखिए क्या है, N क्या है, नंबर ऑफ mol है, तो इसका एसआई यूनिट होगा mol। R क्या है, R है ये वाला टर्म, ये कांस्टेंट, जिसका यूनिट है जूल पर mol पर केल्विन, ये कैपिटल लेटर K है फॉर केल्विन। और ये T क्या है, एब्सोल्यूट स्केल में temperature या फिर एब्सोल्यूट temperature, और एब्सोल्यूट temperature का यूनिट है केल्विन। तो यहां से आप यहां पर केल्विन केल्विन को कैंसिल कर दे और पर mol mol को कैंसिल कर दे, यूनिट के तौर पे बचा हुआ रहेगा जूल। तो ये भी रिप्रेजेंट कर रहा है एनर्जी को, करना भी चाहिए, दोनों का जो यूनिट है ये दोनों सेम होना चाहिए। अब इसी का एक ऑल्टरनेट फॉर्म पे हम चर्चा कर लेते हैं। So PV is equal to nRT। So PV is equal to N into R into T। हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन में हम Avogadro number, जो कि होता है ये वाला नंबर, इसे हम कहते हैं Avogadro number. So Avogadro number, इसे हम कुछ ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं एन ए से। कहीं कहीं आपको एन के बाद यहां सबस्क्रिप्ट में स्मॉल लेटर ए भी दिख सकता है। सो इस तरह से हम इसे रिप्रेजेंट करते हैं। सो Avogadro number, इसका मतलब होता है एक mol किसी भी gas का, एक mol में, gas ही क्यों, किसी का भी, किसी भी, आ, किसी भी एलिमेंट का एक mol जितना मॉलिक्यूल कंटेन करता है उसी को कहा जाता है, उसी नंबर को कहा जाता है Avogadro number. हाँ, अगर वो इनर्ट gas हुआ जिसके कि मॉलिक्यूल्स नहीं बनते हैं, सिर्फ एटम्स होता है, तो उसमें एक mol में नंबर ऑफ एटम्स जो होगा वो होगा Avogadro number के बराबर।
सो यहां पर हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन के राइट हैंड साइड को मल्टीप्लाई कर देंगे Avogadro number से और उसे डिवाइड भी करना होगा Avogadro number से, क्योंकि यह है इक्वेशन। सो इस एक्सप्रेशन के साथ हमने इसे मल्टीप्लाई कर दिया। इसे मल्टीप्लाई करने का मतलब वन मल्टीप्लाई किया हमने। अब क्या है कि इसी को हम कुछ ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे कि ये बराबर होगा n into Avogadro number into R divided by Avogadro number into T. हमने इसे मल्टीप्लाई किया इसके साथ और इस डिनोमिनेटर वाले टर्म को यहां पर डिनोमिनेटर में भेज दिया। सो, अब जो फॉर्म है ये कुछ ऐसा बनेगा। देखिए, ये है नंबर ऑफ मोल्स, ये है Avogadro number, अर्थात एक मोल में कितने मॉलिक्यूल्स हैं। नंबर ऑफ मोल्स इनटू एक मोल में कितने मॉलिक्यूल्स है, ये बताएगा किसी sample में टोटल कितने मॉलिक्यूल्स हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक sample में अगर दो mol gas है और एक एक mol में अगर Avogadro number इतना मॉलिक्यूल्स है तो टोटल कितने मॉलिक्यूल्स होंगे, टू इंटू Avogadro number. उसी तरह से अगर एन mol है तो एन इंटू Avogadro number, ये हो जाएगा total number of molecules. So यहां पर ये है टोटल नंबर ऑफ molecules, ये into R divided by Avogadro number, gas constant divided by Avogadro number, इसे कहा जाता है Boltzmann constant. ये है Boltzmann constant, Boltzmann constant multiplied with T. So इसी को हम कहते हैं PV is equal to N K T. यहां पर ये K small letter K है, जबकि यहां पर K जो केल्विन वाला K था वो कैपिटल लेटर K था। So PV is equal to N K T, ये है alternate form, ideal gas equation का ऑल्टरनेट फॉर्म। सो ये भी है ideal gas equation और इसे हम ऑल्टरनेट फॉर्म कहते हैं। सो लगे हाथों इस Boltzmann constant को इवैल्यूएट कर लेते हैं, अर्थात इसका जो वैल्यू है वो क्या होता है देख लेते हैं। चूंकि Boltzmann constant है gas constant divided by Avogadro number, so हम कह सकते हैं ये K Boltzmann constant it is equal to 8.31 joule per mole per kelvin divided By Avogadro number that is 6.02 into ten to the power 23। क्या इसका कोई यूनिट होना चाहिए? Avogadro number, ध्यान से देखिए, ये है Avogadro number, जिसका मतलब है number of molecules per mole. तो नंबर ऑफ molecules के लिए तो कोई यूनिट नहीं होगा, लेकिन एक मोल में इस फ्रेज के लिए तो एक यूनिट होगा पर मोल। सो इतना molecules पर मोल, तो इसका यूनिट होता है पर मोल। यहां से देखिए पर मोल और पर मोल कैंसिल आउट हो जाएगा न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से, और अगर आप इवेल्युएट करें तो आप पाएंगे ये बराबर है लगभग 1.38 into ten to the power negative 23 joule per kelvin. So ये है Boltzmann constant का वैल्यू।